विद्यार्थियों, आज का ये जो हमारा वीडियो है, वर्ष के जो विद्यार्थी हैं और उनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है राजनीति विज्ञान के मूल आधार, उसका जो पहला टॉपिक है राजनीति विज्ञान का परंपरागत और आधुनिक दृष्टिकोण। तो इस वीडियो में हमें राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसके अनुसार राजनीति विज्ञान का अर्थ क्या है, परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान का क्षेत्र क्या है, उसकी प्रमुख अध्ययन पद्धतियाँ कौन सी हैं, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से राजनीति विज्ञान को दो भागों में बांटा गया है। पहला परंपरागत दृष्टिकोण और दूसरा आधुनिक दृष्टिकोण। ईसा पूर्व छठी शताब्दी से लेकर द्वितीय विश्व युद्ध तक राजनीति विज्ञान के संबंध में जो दृष्टिकोण प्रचलित था उसको हम राजनीति विज्ञान के परंपरागत दृष्टिकोण की संज्ञा देते हैं। इसके विपरीत द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात राजनीति विज्ञान के संबंध में जो नया दृष्टिकोण उभर कर सामने आया उसको हम आधुनिक दृष्टिकोण की संज्ञा देते हैं। तो राजनीति विज्ञान विषय की लंबी परंपरा रही है। राजनीति विज्ञान का जनक होने का श्रेय यूनानियों को दिया जाता है, क्योंकि इस दिशा में यूनानी जो दार्शनिक थे प्लेटो, अरस्तु, सुकरात, उनका विशेष योगदान इसके अंतर्गत रहा है। इसके जन्म को प्लेटो के आदर्शवाद और अरस्तु के बुद्धिवाद से अभिसंचित किया जा सकता है, जो ज्ञान की दो प्रमुख धाराएँ हैं जिनकी बाद में व्याख्या की गई और उनको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। प्लेटो का उन्नत आदर्शवाद और अरस्तु की वैज्ञानिक क्रमबद्धता राजनीतिक सिद्धांत के रचनाकारों को निरंतर प्रेरित करती रही है और सदियों से उनके बीच वाद विवाद का विषय है वो भी बनी हुई है। यूनानी चिंतकों के समय से लेकर आज तक विभिन्न चिंतकों, सिद्धांतवेत्ताओं, विश्लेषकों के योगदान से राजनीति विज्ञान के रूप और उसकी जो परंपराएँ हैं वो समय-समय पर बदलती रही हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि मोटे रूप से राजनीति विज्ञान के दो दृष्टिकोण उभर कर सामने आते हैं। पहला राजनीति विज्ञान का परंपरागत दृष्टिकोण और दूसरा राजनीति विज्ञान का आधुनिक दृष्टिकोण। जो परंपरावादी राजनीति विज्ञान है वो मुख्य रूप से मानकात्मक है इसलिए इसको मानने वाला जो राजनीतिक सिद्धांत शास्त्री है, वो राजनीतिक दार्शनिक सा लगता है और आधुनिक राजनीति विज्ञान मुख्य रूप से व्यवहारवादी या अनुभव आश्रित है और इसलिए इसको मानने वाला जो राजनीतिक सिद्धांत शास्त्री है, वो राजनीतिक वैज्ञानिक जैसा लगता है। लेकिन इन दोनों के बीच कोई बड़ी <clears throat> विभाजन रेखा नहीं खींची जा सकती। इन दोनों के विशिष्ट लक्षण एक दूसरे को अतिव्याप्त करते हैं। <clears throat> कहने का अर्थ ये है कि राजनीति विज्ञान के संबंध में दो प्रकार के दृष्टिकोण प्रचलित हैं। पहला परंपरागत दृष्टिकोण और दूसरा आधुनिक दृष्टिकोण। राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है, वो एक प्रकार से मानकात्मक है, वो मूल्यों की बात करता है, वो आदर्शों की बात करता है। तो उसको जो मानने वाले जो विद्वान हैं या उसका समर्थन करने वाले विद्वान हैं या जो सिद्धांत शास्त्री हैं, वो दार्शनिक जैसे लगते हैं। इसके विपरीत आधुनिक जो राजनीति विज्ञान है, जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बाद में उभर कर सामने आया है, ये तथ्यों की बात करता है, ये एक प्रकार से इसमें वैज्ञानिकता की बात करता है, कार्य कारण संबंध की बात करता है, अनुभव आश्रित है, मूल्यों के स्थान पर तथ्यों पर बल देता है। तो ये मोटे तौर पर राजनीति विज्ञान के संबंध में दो प्रकार के दृष्टिकोण हैं, पहला परंपरागत दृष्टिकोण और दूसरा आधुनिक दृष्टिकोण। अब देखिए, राजनीति विज्ञान जो परंपरावादी परिभाषाएँ हैं उसके अंतर्गत कुछ विद्वान ऐसे हैं जो केवल राजनीति विज्ञान को राज्य का अध्ययन मानने वाला मानते हैं। कुछ विद्वान ये मानते हैं कि राज्य तो एक अमूर्त संस्था है, उसकी अभिव्यक्ति है वो सरकार के माध्यम से होती है, इसलिए राजनीति विज्ञान है वो सरकार का अध्ययन है। कुछ विद्वान ये मानते हैं कि राजनीति विज्ञान है वो राज्य व सरकार दोनों का अध्ययन है। कुछ विद्वान ये मानते हैं कि राजनीति विज्ञान मानव क्रियाओं का अध्ययन है। तो इसमें मोटे तौर पर अलग अलग विद्वानों ने परंपरागत दृष्टिकोण की राजनीति विज्ञान के संबंध में अलग अलग परिभाषाएँ प्रस्तुत की हैं। राजनीति विज्ञान एक प्राचीन विषय है। परंपरागत राजनीति विज्ञान से अभिप्राय वह राजनीति विज्ञान है जो एक प्रकार से व्यवहारवादी क्रांति से पूर्व में प्रचलित था। परंपरागत राजनीति विज्ञान के सिद्धांत अपने प्रतिपादक के व्यक्तित्व रहे हैं। प्लेटो से लेकर एक्विनास, रूसो, कांट, हीगल तक राजनीतिक सिद्धांतों को सदैव आचार शास्त्र या दर्शन शास्त्र के एक अंश के रूप में प्रतिपादित किया गया। उनके विचार व्यक्तिगत दृष्टिकोण, चिंतन कल्पना, अध्यात्मवादी सिद्धांतों से पूर्णतया सटे हुए हैं।
प्लेटो ने आदर्श राज्य की कल्पना की। मध्य युग में राज्य की सत्ता के औचित्य के लिए राजाओं को पृथ्वी पर ईश्वर के अवतार के रूप में देखने की प्रवृत्ति है, वो प्रबल हुई। शाश्वत एवं उच्च स्तरीय तत्वों से संबंध होने के कारण प्राचीन दार्शनिकों की चिंतन प्रणाली तार्किक एवं निगमनात्मक है। पुरातन राजनीतिक सिद्धांत प्राय बौद्धिक और तर्क एवं निगमनात्मक निष्कर्ष हैं, उनके ऊपर आधारित है। उसके जो निष्कर्ष वो गणितीय परिमाण, तथ्य संग्रह, परिवेशनात्मक सत्यापन, सर्वेक्षण जैसी आधुनिक वैज्ञानिक तकनीकी विधियों पर आश्रित नहीं है। पुरातन या जो परंपरागत राजनीतिशास्त्री हैं, वो राजनीति को नैतिक, न्यायशास्त्रीय, कानूनी पहलुओं से ही देख पाए हैं। उनके शोध और विश्लेषण की प्रमुख विधियाँ ऐतिहासिक और वर्णनात्मक रही हैं। उनके अनुसंधान के मुख्य विषय हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है, राज्य सरकार और राजनीतिक संस्थाएँ रही हैं। अब देखिए, बात करते हैं कि कुछ विद्वान ऐसे हैं जो राजनीति विज्ञान को राज्य का अध्ययन मानते हैं। उनमें सबसे पहले यदि बात की जाए तो ऐसे विद्वान हैं गार्नर, ब्लंट्सली, गेरिस, एक्टन। ये ऐसे विद्वान हैं जो राजनीति विज्ञान को राज्य का अध्ययन मानते हैं या राज्य से संबंधित विज्ञान है वो मानते हैं। जैसा कि बात यदि करें गार्नर की, तो गार्नर ने कहा है कि राजनीति विज्ञान का प्रारंभ और अंत वो राज्य के साथ होता है। ब्लंट्सली की बात करें तो उन्होंने कहा है कि राजनीति विज्ञान एक ऐसा विज्ञान है जिसका संबंध राज्य से है, उसकी परम आवश्यक प्रवृत्ति, प्रकृति, आधारभूत स्थिति, विविध स्वरूप एवं विकास को समझने का प्रयत्न उसके अंतर्गत किया जाता है। गेरिस ने कहा है कि राजनीति विज्ञान राज्य के उद्भव, विकास, उद्देश्य और समस्त राजकीय समस्याओं का उल्लेख करता है। लॉर्ड एक्टन के शब्दों में राजनीति विज्ञान राज्य और उसके विकास के लिए अनिवार्य दशाओं से संबंधित है। गुडनाउ लिखते हैं कि यह विज्ञान उस संगठन का अध्ययन करता है जिसे हम राज्य कहते हैं। यह राज्य की स्थिर और प्रगतिशील दोनों अवस्थाओं का अध्ययन करने वाला विज्ञान है। तो यदि सबसे पहले यदि हम बात करें राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसकी परिभाषा की, तो पहले जो विद्वान हैं, पहली कैटेगरी के जो विद्वान हैं जो ये मानते हैं कि राजनीति विज्ञान राज्य का अध्ययन है, उन विद्वानों में गार्नर, ब्लंट्सली, गेरिस, एक्टन, गुडनॉ, इन सब विद्वानों को इसके अंतर्गत शामिल किया गया है और उनकी जो परिभाषाएँ हैं उनको हमने एक एक करके उसका अध्ययन किया है कि कौन से विद्वान ने परंपरागत दृष्टिकोण में राजनीति विज्ञान को राज्य के रूप में किस तरीके से परिभाषित किया है।
कुछ विद्वान, जैसा कि मैंने आपको बताया है, वो ये मानते हैं कि राज्य है वो एक प्रकार की अमूर्त संस्था है, उसको मूर्त स्वरूप सरकार के माध्यम से दिया जा सकता है। राज्य है वो अकेला कुछ नहीं कर सकता, निर्जीव है, उसकी अभिव्यक्ति सरकार के माध्यम से होती है, इसलिए राजनीति विज्ञान सरकार का अध्ययन है। इसके अंतर्गत राजनीति विज्ञान को सरकार का अध्ययन मानने वाले विद्वानों में जॉन सीले है, लिकोक है, ये ऐसे विद्वान हैं, जेम्स है, ये ऐसे विद्वान हैं जो राजनीति विज्ञान को सरकार का अध्ययन मानते हैं। जैसा कि लिकोक ने कहा है कि राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित शास्त्र है, जेम्स ने कहा है कि राजनीति विज्ञान राज्य का विज्ञान है, लेकिन राज्य में सरकार है वो भी अंतर्निहित है। सीले ने कहा है कि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत शासन संबंधी तत्वों का अनुसंधान ठीक उसी प्रकार किया जाता है जिस प्रकार अर्थशास्त्र में धन का, प्राणीशास्त्र में जीवों का, बीजगणित में अंकों का और रेखागणित में स्थान, दूरी और लंबाई चौड़ाई का करते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि दूसरे कैटेगरी के जो विद्वान हैं वो राजनीति विज्ञान को सरकार से संबंधित मानते हैं। इनमें सीले और लिकोक है, वो दो विद्वान महत्वपूर्ण हैं जो राजनीति विज्ञान को सरकार का अध्ययन मानते हैं। अब आते हैं तीसरी कैटेगरी में। तीसरी कैटेगरी में वे विद्वान हैं जो राजनीति विज्ञान को राज्य का अध्ययन भी मानते हैं और सरकार का अध्ययन भी मानते हैं। तो इसमें पॉल जेनेट और गिलक्राइस्ट गेटेल इन विद्वानों को लिया जाता है। इन विद्वानों ने कहा है कि राजनीति विज्ञान राज्य के साथ साथ सरकार का अध्ययन है, वो भी इसके अंतर्गत करता है। तो संक्षेप में परंपरावादी विद्वान राजनीति विज्ञान को राज्य और सरकार का अध्ययन करने वाला विषय मानते हैं। राज्य के बिना सरकार की कल्पना नहीं की जा सकती, क्योंकि सरकार द्वारा राज्य द्वारा प्रगत प्रदत्त प्रभुत्व शक्ति का प्रयोग करती है। सरकार के बिना राज्य एक अमूर्त कल्पना मात्र है। पॉल जेनेट, गिलक्राइस्ट, गेटेल आदि ऐसे विद्वान हैं जो राजनीति विज्ञान को राज्य के साथ साथ सरकार का अध्ययन भी करने वाला विषय भी मानते हैं। बात करें यदि पॉल जेनेट की, तो पॉल जेनेट ने राजनीति विज्ञान की परिभाषा देते हुए कहा है कि राजनीति विज्ञान समाज विज्ञानों का एक ऐसा अंग है जिसमें राज्य के आधार और शासन के सिद्धांतों पर विचार विमर्श किया जाता है। गिलक्राइस्ट ने कहा है कि राजनीति विज्ञान एक ऐसा विषय है जिसमें राज्य और की सामान्य समस्याएँ क्या है, उन सब का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। इस प्रकार परंपरागत जो राजनीति विज्ञान है उसके अध्ययन पर दर्शन, इतिहास, विधि शास्त्र इनका आधिपत्य था। यह राजनीतिक संस्थाओं के संस्थागत ढांचे के अध्ययन पर बल देता है। पारंपरिक राजनीति विज्ञान का संबंध केवल ऐसे सिद्धांतों पर था जिन्हें राजनीतिक तथ्यों का परीक्षण किए बिना निकाला गया था। अतः यह राजनीति विज्ञान जैसे विषय को राज्य और सरकार के संकुचित दायरे में ही प्रस्तुत कर पाया।
बात करें राजनीति विज्ञान के क्षेत्र की परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार तो इसके अंतर्गत राजनीति विज्ञान के विषय की जो अध्ययन की जो विषय वस्तु है वो राज्य है, किंतु यह प्रश्न उपस्थित होता है कि राज्य के वे कौन से पहलू हैं जिनका विवेचन राजनीति विज्ञान द्वारा किया जाता है, अर्थात इसका क्षेत्र क्या है। तो इसके अंतर्गत यदि हम क्षेत्र की बात करें तो राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसके क्षेत्र में राज्य सरकार राज्य सरकार दोनों, इन सब का जो अध्ययन है वो परंपरागत जो राजनीति विज्ञान है उसके अंतर्गत किया जाता है। यदि बात करें गुडनाउ की तो उन्होंने राजनीति विज्ञान का संबंध तीन बातों से जोड़ा। पहला, राज्य की इच्छा का निर्माण, दूसरा, राज्य की इच्छा की अभिव्यक्ति और तीसरा, राज्य की इच्छा की क्रियान्विति। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को दो खंडों में बांटा, प्रथम सैद्धांतिक राजनीति और दूसरी व्यवहारिक राजनीति। सैद्धांतिक राजनीति में राज्य की आधारभूत समस्याओं का अध्ययन किया जाता है और व्यवहारिक राजनीति में राज्य के क्रियात्मक स्वरूप, निरंतर परिवर्तनशील सरकारों के वास्तविक क्रियाकलाप जो हैं उनकी विवेचना इसके अंतर्गत की जाती है। विलोबी जो विद्वान हैं उन्होंने राजनीति विज्ञान की तीन महत्वपूर्ण विषयों को अध्ययन किया है, राज्य, सरकार और विधि। सिजविक ने राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को दो भागों में बांटा है, पहला राज्य के संगठन से संबंधित और दूसरा राज्य के कार्यों से संबंधित। तो ये कहा जा सकता है कि राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसका क्षेत्र क्या हो, इस प्रश्न का अध्ययन करने के लिए 1948 में यूनेस्को के तत्वावधान में राजनीति शास्त्रियों का एक सम्मेलन पेरिस में आयोजित किया गया और उसमें यह निर्णय लिया गया कि राजनीति विज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत किन किन बातों को सम्मिलित किया जाना चाहिए। तो इसमें चार महत्वपूर्ण बातों को सम्मिलित किया गया। पहला, राजनीति सिद्धांत, इसमें राजनीतिक विचारों का इतिहास तथा राजनीतिक सिद्धांत हैं उनको सम्मिलित किया गया। दूसरा है उसमें राजनीतिक संस्थाएँ, इसमें संविधान, राष्ट्रीय, क्षेत्रीय, स्थानीय सरकारें, लोक प्रशासन, सरकार के सामाजिक और आर्थिक कार्य, तुलनात्मक राजनीतिक संस्थाएँ। तीसरे में दल समूह और जनमत, यानी दल प्रणाली, दबाव, हित समूह है, जनमत, शासन में जनता की भागीदारी। और चौथा है उसमें अंतर्राष्ट्रीय संबंध, जिसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, अंतर्राष्ट्रीय विधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और प्रशासन। इस प्रकार परंपरागत राजनीति विज्ञान राज्य एवं सरकार का सांगोपांग, उसके अंग उपांग उपांगों का अध्ययन करता है। राज्य सरकार के अतिरिक्त उसकी कोई अन्य रुचि नहीं है, अतः राजनीति विज्ञान का आदि और अंत राज्य ही है।
बात करें यदि राजनीति विज्ञान के परंपरागत दृष्टिकोण की अध्ययन पद्धतियों की तो पुरातन राजनीति शास्त्रियों ने राज्य को विभिन्न दृष्टिकोणों से देखा, उसके अनुरूप ही पद्धतियों का प्रयोग किया। यूनानी दार्शनिक प्लेटो ने स्वयं सिद्ध सिद्धांतों पर आधारित तर्क को अपनी पद्धति में प्रधानता दी। अरस्तु ने तर्क के साथ साथ ऐतिहासिक अनुभव और तुलना से भी काम लिया। मध्य युग के ईसाई विचारकों की पद्धति है वो शुद्ध पांडित्यवादी थी। मोटे तौर पर जो परंपरागत जो दृष्टिकोण है उसकी जो अध्ययन पद्धतियाँ हैं उनको हम चार भागों में बांटते हैं। पहली जो अध्ययन पद्धति है वो दार्शनिक पद्धति है। दार्शनिक पद्धति है उसको हम निगमनात्मक पद्धति के नाम से भी जानते हैं। ये अध्ययन की एक ऐसी विधि होती है जो ठोस तथ्यों पर आधारित नहीं होती, ये कल्पनाओं और आदर्शों पर आधारित होती है। इस पद्धति में सर्वप्रथम मस्तिष्क में कल्पना या भावात्मक आदर्श है वो स्थापित किया जाता है और फिर कल्पना के द्वारा परिणामों पर पहुँचने का प्रयास किया जाता है। दार्शनिक पद्धति के समर्थक विद्वानों में Plato, Thomas More, Rousseau, Hegel, Green, Bosanquet आदि इसके प्रमुख प्रतिपादक विद्वान हैं। प्लेटो ने अपनी सुप्रसिद्ध रचना रिपब्लिक और थॉमस मूर ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक यूटोपिया में आदर्श राज्य का निर्माण करते समय दार्शनिक पद्धति का ही प्रयोग किया था। तो देखिए, दार्शनिक पद्धति का दूसरा नाम है निगमनात्मक पद्धति। ये ठोस तथ्यों पर आधारित नहीं है, ये कल्पनाओं, मूल्यों, नैतिकताओं पर आधारित है। इसमें पहले कल्पना मस्तिष्क में कर ली जाती है और फिर उसको साकार स्वरूप है वो प्रदान करने का प्रयास किया जाता है। और ये जो अध्ययन पद्धति है ये हमें प्लेटो की प्रसिद्ध पुस्तक रिपब्लिक और थॉमस मूर की प्रसिद्ध पुस्तक यूटोपिया जो है उसके अंतर्गत हमें देखने को मिलती है। इसके समर्थक विद्वानों में Plato, Thomas More, Rousseau, Hegel, Green, Bosanquet आदि के नाम इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। दूसरी अध्ययन पद्धति है वह है ऐतिहासिक अध्ययन पद्धति। परंपरावादी राजनीति शास्त्रियों ने ऐतिहासिक पद्धति का प्रयोग किया। इनके अनुसार इतिहास है वो राजनीति विज्ञान की प्रयोगशाला है। राजनीतिक संस्थाओं, आदर्शों, सिद्धांतों और समस्याओं की जो जड़ें हैं वो ये इतिहास में खोजने का प्रयत्न प्रयत्न करते हैं। लॉस्की ने कहा है कि राजनीति विज्ञान का अध्ययन राज्यों के इतिहास में अनुभवों के परिणामों को इकट्ठा करके लिखने का प्रयास ही होना चाहिए। इस ये जो अध्ययन पद्धति है इसके प्रमुख समर्थक विद्वानों में मैकियावेली, बोंदा, मोंटेस्क्यू, बर्क आदि विद्वानों के नाम प्रमुखता से लिए जाते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि दूसरी जो अध्ययन पद्धति है परंपरागत दृष्टिकोण की वो है ऐतिहासिक अध्ययन पद्धति। और ऐतिहासिक अध्ययन पद्धति में एक प्रकार से इतिहास को विज्ञान प्रयोगशाला के रूप में माना जाता है और राजनीति विज्ञान या राजनीतिक संस्थाएँ और ये जो सिद्धांत हैं, उनकी समस्याओं की जड़ें इतिहास के पृष्ठों में खोजने का प्रयत्न राजनीति विज्ञान करता है। इसके प्रमुख समर्थक विद्वानों में मैकियावेली है, बोंदा है, मोंटेस्क्यू है, बर्क है, इनको सम्मिलित किया गया है। तीसरी जो अध्ययन पद्धति है वो तुलनात्मक अध्ययन पद्धति। इस अध्ययन पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग अरस्तु के द्वारा किया गया। अरस्तु ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ पॉलिटिक्स में अपने समय में प्रचलित एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का तुलनात्मक अध्ययन किया और तुलनात्मक अध्ययन करके उसमें क्रांतियों के कारणों, उनको रोकने के प्रयास या उपायों का निरूपण किया। इस कि वह एक प्रकार की संस्थाओं का इतिहास में तथा वर्तमान समय में तुलना करके उनके बारे में नियमों और सिद्धांतों का निर्धारण करे। इतिहास में हमको राज्यों के विभिन्न अंगों के विकास, पतन और विनाश के उदाहरण दिखलाई देते हैं। तुलनात्मक अध्ययन से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि किन किन कारणों से क्या परिणाम निकालना तर्कसंगत होगा। तो इस अध्ययन पद्धति के प्रमुख समर्थक विद्वानों में अरस्तु, Montesquieu, Lord Bryce, de Tocqueville जो विद्वान हैं वो प्रमुख हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि तुलनात्मक पद्धति की जो नींव है वो राजनीति विज्ञान में अरस्तु के द्वारा रखी गई। अरस्तु ने अपने समय में प्रचलित एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन किया और एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन करके तुलनात्मक राजनीति की नींव रखी और इसके अंतर्गत Montesquieu, Lord Bryce, de Tocqueville इनका नाम भी इसके अंतर्गत प्रमुखता से लिया जाता है। विधिक पद्धति। विधिक पद्धति में राज्य के कानूनी आधार पर बल दिया जाता है। यह पद्धति राज्य को एक कानूनी इकाई मानती है। इसका कार्य कानून बनाना, उन्हें क्रियान्वित करना है। यह राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन संवैधानिक परिप्रेक्ष्य में, संवैधानिक कानून के परिप्रेक्ष्य में करती है। इस पद्धति के समर्थक विद्वानों में विलोबी और डिग्विट है, इनके नाम उल्लेखनीय हैं। तो अध्ययन परंपरागत दृष्टिकोण जो है उसकी जो चौथी अध्ययन पद्धति है वो है विधिक अध्ययन पद्धति। विधिक अध्ययन पद्धति में राज्य के कानूनी आधार पर बल दिया जाता है, राज्य को एक कानूनी इकाई मानती है और इसके जो समर्थक विद्वान हैं उनमें विलोबी और डिग्विट हैं, उनके नाम उल्लेखनीय हैं। संक्षेप में राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसकी जो अध्ययन पद्धतियाँ हैं उनमें दार्शनिक, ऐतिहासिक, तुलनात्मक, कानूनी और संवैधानिक जो अध्ययन पद्धतियाँ हैं उनको सम्मिलित किया गया है। इन अध्ययन पद्धतियों के जो निष्कर्ष हैं वो वर्णनात्मक और अपरिष्कृत हैं, व्याख्यात्मक और विश्लेषणात्मक निष्कर्ष नहीं हैं।
इन्होंने विधि सम्मत औपचारिक संस्थाओं का ही प्रमुख रूप से वर्णन किया है। परंपरावादी राजनीति शास्त्रियों ने राजनीतिक संस्थाओं के ढांचे तथा औपचारिक संगठन का ऐतिहासिक, वर्णनात्मक और वैज्ञानिक अध्ययन ही किया। इनके अध्ययन प्रधानतः निश्चल या गतिहीन है और राजनीति में गत्यात्मक शक्तियों को समझने का कोई प्रयत्न इसके अंतर्गत नहीं किया गया है। तो आज का ये जो हमारा वीडियो था, इसमें हमने ये देखा कि राजनीति विज्ञान के संबंध में दो प्रकार के दृष्टिकोण प्रचलित हैं। पहला परंपरागत दृष्टिकोण, दूसरा आधुनिक दृष्टिकोण। परंपरागत दृष्टिकोण में भी हमने परंपरागत दृष्टिकोण के अनुसार राजनीति विज्ञान की परिभाषा और अर्थ क्या है, विभिन्न विद्वानों ने परंपरागत दृष्टिकोण को किस तरीके से परिभाषित किया है उसके बारे में, फिर परंपरागत राजनीति विज्ञान के क्षेत्र के बारे में, और फिर परंपरागत जो राजनीति विज्ञान या राजनीति विज्ञान का जो परंपरागत दृष्टिकोण है उसकी प्रमुख अध्ययन पद्धतियाँ कौन सी हैं, उन सब के बारे में आज के हमारे इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है। आगे के वीडियो हैं वो इसी क्रम में आगे जारी रहेंगे। आगे हमारा जो वीडियो आएगा उसमें हम परंपरागत दृष्टिकोण की विशेषताएं क्या हैं उनके बारे में, और फिर आधुनिक दृष्टिकोण और उसके आगे का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हमारे वीडियो हैं वो निरंतर इसी गति से जारी रहेंगे। धन्यवाद।